नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे प्रोग्राम daily current news में। आज की हमारी चर्चा का विषय है क्लोन से काले पैर वाले फेरेट्स का सफल प्रजनन। हाल ही में अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी के Smithsonian National Zoo and Conservation Biology Institute के वैज्ञानिकों ने क्लोनिंग के माध्यम से एक दुर्लभ काले पैर वाले फेरेट जीव की सफल प्रजनन प्रक्रिया को पूर्ण किया है। NZCBI के वरिष्ठ क्यूरेटर पॉल मारिनारी ने इस घटना को दुर्लभ प्रजातियों के संरक्षण में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर बताया। इस प्रयोग में एंटोनिया नाम की मादा फेरेट को 1988 में संरक्षित विला नामक नर फेरेट के जीन का उपयोग कर क्लोन किया गया था। एंटोनिया ने तीन बच्चों को जन्म दिया, जिनमें से दो स्वस्थ हैं, जबकि एक की मृत्यु हो गई। बता दें कि विला का जीन सेट वर्तमान फेरेट्स की आबादी की तुलना में तीन गुना अधिक अनुवांशिक विविधता दर्शाता है। ये नई अनुवांशिक संरचना फेरेट्स की नस्ल में विविधता लाने में मदद कर सकती है, जिससे इनकी दीर्घकालिक संरक्षण संभावनाएं बढ़ेंगी। चलिए आइए अब जानते हैं काले पैर वाले फेरेट्स के बारे में। इन्हें उत्तरी अमेरिका की सबसे खतरे में पड़ी स्तनधारियों में गिना जाता है। विश्व वन्यजीव कोष डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के अनुसार जंगल में लगभग 370 ही फेरेट्स बचे हैं। 1980 के दशक में इस प्रजाति को विलुप्त मान लिया गया था, लेकिन 1981 में वायोमिंग में इन्हें फिर से खोजा गया था। आइए अब जानते हैं कि आखिर क्लोनिंग क्या होती है। क्लोनिंग एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है जिसमें किसी जीव के अनुवांशिक सामग्री का उपयोग करके उसका बिल्कुल समान प्रतिरूप यानी क्लोन तैयार किया जाता है। इसका उद्देश्य किसी विशेष जीन या डीएनए अनुक्रम को कॉपी करना और नए जीव का निर्माण करना होता है। ये सामान्यतः तीन प्रकार की हो सकती है। पहला है जीन क्लोनिंग, अर्थात एक विशेष जीन का प्रतिरूप तैयार करना। दूसरा है प्रजनन क्लोनिंग, अर्थात किसी संपूर्ण जीव का क्लोन तैयार करना, जैसे डॉली भेड़। तीसरा है थेरेप्यूटिक क्लोनिंग, अर्थात कोशिकाओं और ऊतकों को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से क्लोनिंग करना। वही अगर बात करें क्लोनिंग से होने वाले लाभ की, तो इसकी सहायता से विलुप्त या संकटग्रस्त प्रजातियों को पुनर्जीवित किया जा सकता है एवं बीमारियों के उपचार के लिए आवश्यक कोशिकाएं तैयार की जा सकती हैं। क्लोनिंग के इस प्रयास से अन्य विलुप्तप्राय प्रजातियों को पुनर्जीवित करने के लिए एक मार्ग प्रशस्त हुआ है। आइए अब देखते हैं आज का अभ्यास। प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा क्लोनिंग का प्रकार है? जीन क्लोनिंग, प्रजनन क्लोनिंग, थेरेप्यूटिक क्लोनिंग या उपरोक्त सभी? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में देना न भूलें।